आज की इस कहानी का नाम है बारिश की रात, आज रोहित की साल गिराह है, उसकी पत्नी घर पर उसका इंतजार कर रही होती है, लेकिन आज रोहित को ओफिस से लौटते वक्त काफी देर हो जाती है, वो अपनी बाइट स्टॉट करता है लेकिन काफी देर तक प्रयास करने के बाद भी बाइक स्टॉट नहीं हूती है, वह बाइक को वही छोड़ देता है और बस का इंतजार करने लगता है, क्योंकि कुछी समय में बस के आने का टाइम होने लगता है, वह चलते चलते बस स्टैंड तक पहुंच जाता है, लेकिन तभी बारिश होना शुरू हो जाती है रोहित बारिश में भीगने लगता है, बारिश से बचने के लिए वह अपने सूट के इसको अपने सिर पर रख लेता है, बस स्टैंड पर और भी कई लोग बस का इंतजार कर रहे होते हैं, ये सभी लोग देखने में बड़े ही अजीब लग रहे थे, तभी रोहित महसूस करता है कि बारिश की बूंदे उसके ऊपर गिरना बंध हो गई है, जब उसने देखा तो बगल में एक व्यक्ति अपनी छत्री के आधे हिस्से को रोहित के ऊपर किये हुए था, ये देखकर रोहित हलका सा मुस्कुराया, उस व्यक्ति की लंबाए रोहित के बराबर थी, ह कहीं लोगों को जीवन देती है तो कहीं मौत, उस आदमी की इस बात का रोहित के पास कोई जवाब नहीं था, वह उस आदमी को देखकर हलका सा मुस्कुराया और अपना सिर हिलाया, कुछ देर बाद रोहित का फोन बज़ता है, वह जेद से फोन निकालता है तब ये फोन ह उठाने के लिए जुकता है तो उसे कुछ हिसा दिखाई देता है जिससे वह पूरी तरह दर जाता है, वह देखता है कि छटरी वाले आदमी के पैर नहीं है, वह जूतों पर बिना पैरों के ख़ड़ा है, वह हिम्मत बांध कर खड़ा होता है और अंजान बनने का पर बाकी के लोग नहीं है वो और ज्यादा दर जाता है वो तुरंट अपनी पत्नी शालिनी को अपने साथ हो रही घटना को मैसेज के जर ये बता देता है और जल्दी से जल्दी अपनी लोकेशन पर आने के लिए कहता है लेकिन तभी छत्री वाला आदमी कहता है शालिनी को रोहित होन्फने लगता है। सांस भरने के लिए वही टेबल पर बैट जाता है और अपनी तेज सांसों को शांत करने लगता है। लेकिन तभी वह महसूस करता है कि बारिश की बूंदे फिर से उसके उपर गिरना बंध हो गई है। वह अपनी नजर पीछे घूमाता है तो व पीचों बीच वही आदमी खड़ा हुआ है जो ठीक रोहित के सामने है। इस बार उसका आधा शरीर गायब हो चुका है। ये सब देख रोहित की चीख निकल जाती है। इसी बीच रोहित को पीछे से बस के हौन की आवाद सुनाई देती है। वह तेजी से पीछे मुलता ह तो उसे बस आती हुई दिखाई देती है। तभी कुछ लोगों का जुन बस की तरफ आते हुए दिखाई देता है। बस रुकती है और वह लोग एक दूसरे को धक्का देना शुरू कर देते हैं। इस धक्के में रोहित नीचे गिर जाता है और वह लोग रोहित के उपर चड़ने लगते हैं। बस का कंड़क्टर इस बीर से बचने के लिए बस को थोड़ा आगे बढ़ाता है। लेकिन इस बीर में रोहित बस के नीचे आ जाता है और उसका आधा शरीर खुन से लगपत हो जाता है। तभी उसकी पतनी शालिनी बस स्टैंड वाली लोकेशन प किसी तरह से शालिनी उसे हॉस्पिटल ले जाती है। हॉस्पिटल पहुँचकर उसका इलाज किया जाता है। उसकी जान तो बच जाती है लेकिन उस एक्सीडेंट की वजह से उसके पैर खराब हो जाते हैं। अब वह कभी भी अपने पैरों पर चल नहीं सकता है। उस को वही छथरी वाला आदमी काला चश्मा पहने दिखाई देता है और बाद में वह आदमी उनकी जान ले लेता है। कुछ दिनों बाद डिप्रेशन के कारण रोहित की मौत हो जाती है। रोहित की पतनी शालिनी मानसून के दिनों में हर रोज उसी बस स्टैन्ड पर जाती और उस छत्री वाले आदमी का इंतजार करती उसे लगता है कि शायद छत्री वाले आदमी की भी इसी तरह किसी बस के नीचे कुचल जाने से मौत हुई होगी और अब वह अपनी मौत का बदला ले रहा है शालिनी ने काफी कोशिश की लेकिन उसे कभी भी वह आदमी नहीं मिला अब हर सालगिरा पर शालिनी बहुत ही बुरी तरह रोती और रोहित को याद करती क्योंकि उसे जान से ज्यादा चाहने वाला उसका पती रोहित अब इस दुनिया में नहीं रहा केवल यादों की सहारे ही वह उसे महसूस कर पाती थी ये कहानी आपको कैसी लगी नीचे कॉमेंट में जरूर बताएं